हलो फ्रेंट्स आज मैं आपको बताऊंगी हरी सबजी खाने के एक खास फाइदे पहला फाइदा है हरी सबजी खाने से हमें अच्छी मात्रा में विटामिन A और फॉलिक एसिद मिलता है विटामिन A आखों के लिए और फॉलिक एसेद हेमोगलोबिन के लिए फायदेवन्द होता है दूसरी टेप है हरी सबजी खाने से ब्लेडर कैंसर नहीं होता है नेक्स टेप है हरी सबजी खाने से विटामिन B की कमी नहीं होती है अगली टिप है हरी सबजियों खाने से हमारा रख चाप नियंतरित तरीके से काम करता है अगला फाइदा है हरी पत्तेदार सबजियों में कॉलिस्ट्रोल को कम करने का गुण होता है कॉलिस्ट्रोल की अधिक मात्रा कई बिमारियों का कारण होती है अगले फाइदा है मूली के पत्तों की सबजी की खाने से सर्दी से बचाय जा सकता है इसे हमें ठंड कम लगती है अगले टिप है विज्ञानिकों का दावाए कि हरी सबजीयों को उबाल कर खाने से उनकी ताकत दोगनी हो जाती है अगले टिप है हरी पत्तेदार सबजियों में कैल्शियम, वीटा कैरोटिन, एविटामिन, सीवी काफी मात्रा में पाई जाते हैं जो कि हमारे ले काफी फाइदे मंद है नेक्स टिप है नियमित रूप से हरी सबजियों खाने से हमारी आखों की रोशनी बढ़ती है अगला नुस्का है हरी सबजियों का सेवन करने से हमारी शरीर का उचित विकास होता है अगला फाइदा हर रोज हरी सबजियों खाने से एनीमिया रोक दूर रहता है अगले फाइदे की बात करो, तो वो हर रोज हरी सबजियों का सेवन करने से हमारी स्वचा खूपसूरत और जमा दिखती है अगला फाइदा है एनर्जी से जोड़ा, हरी सबजियों खाने से हमारे शरीर को एनर्जी मिलती है, जिसकी वज़ा से हम पूरा दिन एक्टिव महसूस करते हैं अगली आखरी टिप है, हरी सबजियों खाने से ब्लड शूगर कंट्रोल में रख, इससे हमें पदा चलता है कि हमें जाद से जादा हरी सबजियों का सेवन करना चाहिए, जो कि हमारे लिए काफी पाइदे मनें है थैंक यू सो मच, कीव वाचिंग टोड़े इस पर मोर वीडियों